एक जवान और एक पठान, जब मैदान पर चले दो यंग सुल्तान तो साउथ अफ्रीकी टीम की शामत आई। ना केशव का बल्ला चला, ना किलर मिलर का, वांडर ड्यूसेन भी देखते रह गए। भारतीय गेंदबाजों के आगे नहीं चल पाया अफ्रीकी बल्लेबाजों का बल्ला। वर्ल्ड कप हारे तो क्या हुआ, ना तेवर कम हुई, ना जीत की भूख। तेईस साल के लड़के ने तोड़ दी कमर, टीम इंडिया को मिल गया दूसरा मोहम्मद शमी। जोहानसबर्ग के मैदान पर टीम इंडिया ने रचा ऐसा इतिहास, देखती रह गई दुनिया। टीम इंडिया ने दक्षिण अफ्रीका को वनडे सीरीज के पहले मैच में ही आठ विकेट से हराकर एक इतिहास दर्ज किया है। भारत के लिए श्रेयस अय्यर और साई सुदर्शन का ऐसा तूफान आया कि रोके नहीं रोक पाया, लेकिन उससे पहले उसी मैदान पर एक जवान और एक पठान ने गदर काटा था। एक तरफ अर्शदीप सिंह की गेंदें आग उगल रही थी तो दूसरी तरफ आवेश खान को रोक पाना अफ्रीकी बल्लेबाजों के लिए नामुमकिन साबित हो रहा था। टीम इंडिया ने जोहानसबर्ग में खेले गए मुकाबले में 200 गेंद रहते हुए जीत हासिल कर ली। भारत ने इस मुकाबले में खास उपलब्धि भी अपने नाम कर ली। अफ्रीकी टीम पहले बैटिंग करते हुए सिर्फ 116 रन पर सिमट गई थी। इसके जवाब में भारत की शुरुआत भी कुछ अच्छी नहीं रही। ऋतुराज गायकवाड़ जल्दी आउट हो गए, लेकिन भारत ने फिर भी आठ विकेट रहते हुए जीत हासिल की। टीम इंडिया की सबसे कम गेंदें खेलते हुए यह चौथी बड़ी वनडे जीत है। भारत ने 200 गेंद रहते हुए यह मुकाबला जीता है। टीम इंडिया ने साल 2023 में ही श्रीलंका के खिलाफ दो गेंदें रहते हुए मैच जीता था। इससे पहले 2001 में केन्या के खिलाफ 231 गेंदें रहते हुए मैच में जीत हासिल हुई थी। वहीं दक्षिण अफ्रीका के लिए गेंदों के लिहाज से यह दूसरी सबसे बड़ी और करारी हार है। इससे पहले इंग्लैंड के खिलाफ 215 गेंद रहते हुए मैच गंवा दिया था। दक्षिण अफ्रीकी टीम पहले बैटिंग करते हुए 116 रनों पर ढेर हो गई। इस दौरान कप्तान एडन मार्करम 12 रन बनाकर आउट हुए। फहलुक वायो 33 रन बनाकर चलते बने। भारत के लिए बॉलिंग करते हुए अर्शदीप सिंह ने पांच विकेट झटके, जबकि आवेश खान ने चार विकेट लिए। लेकिन तारीफ करनी होगी आवेश खान की। आवेश खान टी ट्वेंटी में जब सूर्य कुमार यादव की कप्तानी में महंगे साबित हुए, तब भी सूर्या ने उन पर भरोसा जमाए रखा और नतीजा कि आवेश खान को जब मौका मिला अपनी गलती सुधारने का, तो आवेश ने साबित कर दिया कि वो एक बेहतरीन गेंदबाज साबित हो सकते हैं। आवेश खान ने आठ ओवर में तीन मैडन फेंके और चार विकेट हासिल किए। कुलदीप यादव को भी एक विकेट मिला। दक्षिण अफ्रीका के दिए टारगेट का पीछा करने उतरी टीम इंडिया सत्रहवें ओवर में ही मैच जीत गई। उसके लिए सुदर्शन ने अर्धशतक लगाया। साई सुदर्शन को आज रिंकू सिंह को ड्रॉप करने के बाद मौका मिला था, लेकिन साई सुदर्शन को खिलाना सही फैसला साबित हुआ। साई सुदर्शन की बल्लेबाजी में आज धार और रफ्तार दोनों नजर आई। नतीजा कि रिंकू सिंह को बाहर जाना पड़ा, जिसके बाद सोशल मीडिया पर फैंस कहने लगे कि रिंकू के साथ नाइंसाफी हो गई। ऋतुराज गायकवाड़ पांच रन बनाकर आउट हुए, तिलक वर्मा एक रन बनाकर नाबाद रहे और इस मैच को भारत ने आठ विकेट से अपने नाम कर लिया। इसी मैच के दौरान एक मोमेंट ऐसा आया जिसने लोगों को इमोशनल कर दिया। दरअसल साउथ अफ्रीका के नौ विकेट गिर चुके थे और अर्शदीप सिंह अपने पांच विकेट पूरे कर चुके थे। अर्शदीप सिंह अपना दसवां ओवर फेंक रहे थे। उस वक्त अर्शदीप सिंह ने पांच विकेट ले लिया था। वो चाहते तो छठा विकेट फेंक सकते थे क्योंकि सामने टेलेंडर था जो बार बार अर्शदीप की गेंद देखकर डर रहा था। लेकिन अर्शदीप सिंह ने अपनी सारी गेंदें बाउंसर फेंकने की कोशिश की और जब ओवर खत्म हुआ तो एक इशारा किया आवेश खान की तरफ।
आवेश खान की तरफ़ इशारे से अर्शदीप सिंह ये कहना चाहते थे कि मैं पाँच विकेट ले चुका हूँ, अब पाँच विकेट आप अपनी पूरी कर लो। रिंकू सिंह को बिठा दिया गया। कहा जा रहा है कि रिंकू सिंह को इसलिए बिठाया गया ताकि संजू सैमसन को खिलाया जा सके। दरअसल वनडे में केएल राहुल ने एक ज़बरदस्त प्रयोग किया। वैसे प्लेयर जो कि टेस्ट स्क्वाड में भी टीम इंडिया का हिस्सा है, उन्हें वनडे में ड्रॉप कर दिया गया है। रिंकू सिंह टीम इंडिया के टेस्ट टीम में भी है जो साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेलेंगे, इसलिए रिंकू को पहले मैच में ड्रॉप करके संजू सैमसन को उतारा गया। संजू ने फील्डिंग तो की, लेकिन बदकिस्मती से उनकी बैटिंग ही नहीं आ सकी। अब इसे बदकिस्मती कहिए या कुछ और, ज्यादातर मैचों में संजू सैमसन के साथ यही होता है। वो जिस मैच में उतरते हैं उनमें से ज्यादातर मैच एक तरफा ही हो जाते हैं। वैसे भारत की इस जीत को आप किस नजर से देखते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा।